सती जती अर सूरमा आ मरुधरा मोतियारी खान। कुंभाराम जेड़ा सपूत जने आ की मायड़ री पहचान। राजस्थान की धन्य धरा संत सूरमाओं पीर पैगंबरों की रही है। जिस समाधि पर हम सब खड़े हैं, ये उस महान किसान मसीहा की समाधि है, जिन्होंने रातों रात किसान को ज़मीन का मालिक बना दिया। 1956 में आए राजस्थान राजस्व भूमि अधिनियम में जिन्होंने किसानों को अपनी ज़मीन का मालिकाना हक देने का कार्य किया। जो किसी के हाथ पर अगर अपनी कलम से कुछ लिख देते थे तो कलेक्टर और एसएसपी उन्हें ज्यों का त्यों मान लेते थे। ये उनकी दबंगता थी, ये उनका हौसला था, ये उनकी निष्ठा थी, ईमानदारी थी। तो आज कुम्भाराम आर्य जी की समाधि स्थल से उनकी तेईसवीं पुण्यतिथि पर हम उन्हें सत सत नमन करते हैं और उनके जीवन से राजस्थानी ने हिंदुस्तान का किसान बहुत ओबलाइज है और आज उन्हें स्मरण करने की हमें फिर से आवश्यकता है। अभी श्री वीर तेजास्थली सुरसुरा में पधारे जम्मू कश्मीर के महामहिम राज्यपाल ने भी चौधरी कुंभाराम आर्य को किसानों को अपनी ज़मीन का मालिकाना हक दिलाने की बात को दोहराया और उन्होंने भी कहा कि हमें फिर से कुम्भाराम आर्य जैसे महापुरुषों को स्मरण करके उनके पद चिन्हों पर चल के जवान किसान और आम जन के लिए बेहतर काम करने का संकल्प लेना है। आइए चौधरी कुंभाराम आर्य किसान घाट से हम सब ये संकल्प लें कि हम किसान के लिए एक बेहतर काम करेंगे, देश के अन्नदाता को सम्मान दिलाएंगे।
कुंभाराम जी जिन्होंने खेत पे खड़े हुए किसानों के नाम जमीनें लिखवा दी थी कि तेजा जी को भी याद रखो और इन लोगों को याद रखो और इनके सम्मान में दान दो, इनके सम्मान में इनकी जो बातें हैं उनको फैलाओ।
और किसानों के लिए सबसे यदि कोई अनुकरणीय व्यक्तित्व है, किसानों के मसीहा चौधरी कुंभाराम जी रहे हैं। उनको आज हम सभी ने श्रद्धांजलि दी है। किसान जगत से जुड़े हर किसान उनको आज सत सत नमन कर रहा है।
हमारे पिताजी एक महान किसान नेता होते हुए भी किसानों के प्रति ही सब कुछ किया और आज उनके लिए जो कुछ भी हो रहा है मुझे उसके लिए बहुत ही खुशी होती है और मैं चाहती भी यही हूँ कि आगे ये लोग बढ़ते रहें, किसान फाउंडेशन और बढ़ती रहे, क्योंकि हमारे पिताजी का ये बहुत बड़ा सपना था कि किसान जो है देश के लिए बहुत कुछ है।
चौधरी कुंभाराम आर्य और वो किसान के प्रतीक थे। उन्होंने अपने जीवन में सामंतों से संघर्ष किया। उसके बाद में राजस्थान एकीकरण में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा। किसान वर्ग को भूमि का मालिकाना हक दिलाने के लिए उन्होंने बहुत प्रयास किए। उस दौरान किसानों को भूमि का मालिकाना हक दिया जाए और उस दौरान उन्होंने एक लाइन लिखी, जो किसान आज भूमि जोत रहा है वो उसका मालिक है।
चौधरी कुम्भाराम आर्य के मेरे पिताजी बहुत ही बड़े प्रशंसक हुआ करते थे। मैं बहुत ही छोटी थी, जब वो उनके किस्से सुनाया करते थे और हम सुना करते थे। अजमेर का किसान उनके सामने फाटक बंद था और आके जब उन्होंने कहा कि साहब मुझे हक नहीं मिल रहा है, तो उन्होंने कहा कागज़ है? बोले कागज़ नहीं है। बोले कागज़ नहीं है तो आपका हाथ इधर करो, और उन्होंने उसके ऊपर लिख दिया हाथ के ऊपर, और जाके कहा कि कलेक्टर को दिखा देना और जब तक इस हाथ को धुलना मत। और उन्होंने जाके और उस कलेक्टर को दिखाया और उसको मालिकाना हक मिला।
कुम्भाराम आर्य वास्तविक किसान मसीहा थे, किसान लीडर थे। उनकी सोच ग्रास रूट के वर्क वर्क के प्रति कितनी सकारात्मक थी, इसका मैं एक छोटा सा उदाहरण कि एक बार चूरू में वो जब गए हुए थे तो एक किसान उनके पास आया, उसने ये कहा कि मेरा घर जल गया तो मेरा घर बनवाया जाए साहब। आग से उस टाइम आग आगजनी घटनाएं काफ़ी होती थी, लोगों के कच्चे मकान थे, वो जल गया। तो कल चौधरी कुम्भाराम आर्य साहब ने कलेक्टर को कहा कि भाई देखना, आप इसका घर बनवा देना, आगजनी हो गई, इसका नुकसान हो गया। पंद्रह दिन बाद वो फिर वापस गए और उन्होंने सामने वापस वो किसान आया कि साहब मेरा घर जल गया, आज तो कुछ नहीं हुआ। तो उन्होंने कलेक्टर साहब को बुलाया, कलेक्टर को कहा कि आपका आपने इस संबंध में क्या कार्रवाई की? तो कलेक्टर साहब ने ये बोला कि साहब इसका घर कहाँ था, वो तो एक झोंपड़ी थी, वो जल गई। ये बात कर रहा झोंपड़ी थी, वो इसका ताजमहल था, उसी में खाता उसी में सोता, उसको बनवा। अभी आज का नेता इतने छोटे आदमी की इस लेवल पे परवाह करने वाला शायद ही कोई हो। ऐसे लीडर शायद ही सदियों में पैदा होते हैं।
पिताजी कहते थे देवी ये औलाद बहुत सही पैदा की है जो मेरे पदचिन्हों पे चलती है। उस महान आत्मा चौधरी कुम्भाराम जी आर्य जो मेरे पिताजी हैं, उनको मैं सत सत नमन करता हूँ।